Hey guys, welcome to my new blog. So आप सबका न्यू ब्लॉग में बहुत बहुत welcome है। सो फ्रेंड, आप लोग देख सकते हो ये है मेरी मेरी फ्रेंड नहीं, सॉरी सिस्टर, मैं कुछ भी बोले जा रही हूँ, बहुत टाइम बाद वॉइस ओवर कर रही हूँ। तो आप लोग भी डेली पूछ रहे हो मैम आपका ब्लॉग क्यों नहीं आ रहा, डेली अपलोड करो, बीच में डाल दिया, अपलोड किए थे फिर बंद कर दिए। तो आप लोगों को मेरे घर की सिचुएशन तो पता है क्या चल रहा है अभी। आ, मेरे पापा कुछ दिन पहले ही एक्सपायर हुए, ससुर जी, आ, एक मंथ हुआ है, तो इतनी जल्दी सब कुछ ठीक तो नहीं हो जाएगा, तो सब लोगों को बहुत दुख है। तो अभी ब्लॉग वगैरह भी शूट नहीं कर पा रहे हैं। तो ये ब्लॉग है पापा जब एक्सपायर हुए थे उसके दो दिन पहले का ब्लॉग। तो आप लोगों के रिक्वेस्ट पर भी पहना था ये ब्लैक साड़ी। और जब हम बहुत खुश थे और पापा के जाने के बाद हमारा कोई अभी तक एक ब्लॉग आया है बस, वो भी वो भी जो खेत पर गए थे वही ब्लॉग आया है, न्यू ब्लॉग, और कोई ब्लॉग नहीं आ पाया आया है। ये सारे ओल्ड ब्लॉग है। तो मैं इसमें बैटिंग कर रही हूँ और वॉइस ओवर कर रही हूँ। और ये अपना अपना कम्बल अम्बल और ये बेडशीट वगैरह लगा रही हूँ। और पापा थे तब तो खुशी खुशी थी, अब इतना इतना खुशी नहीं है। पहले अच्छे से रहते और सारा टेंशन फ्री था ना, अब तो सारा टेंशन मुझ पे ही आ गया। और जो कम्बल निकाला था भाई आ गया था, तो मैंने भाई रख दिया कम्बल। और हस्बैंड के लिए मंगाया है मैंने पार्सल, तो अभी कॉल आया है तो मैं पार्सल लेने जाऊंगी। तो उससे पहले मैं अपना घर का काम कर लेती हूँ सारे फटाफट से, कपड़े वपड़े फोल्ड करके, और बेडशीट मैंने बिछा दी। और मेरी बहन भी साथ में काम करवा रही है। और जो मैंने मेहंदी का आ, मतलब मेहंदी का वो लगाया था, मेहंदी लगाई थी ना बालों में, उसके वॉश किया था, आ, उसके दूसरे दिन का ब्लॉग है। तो उसका रिजल्ट ये आया, मैंने हाईलाइट कराया था, हाईलाइट किए थे मेहंदी लगाने के बाद तो मैंने तुरंत ही हाईलाइट किए थे मतलब, तो फिर हाईलाइट करने के बाद ऐसा रिजल्ट आया। तो आप लोग देख सकते हो आपको मेरा हेयर जो हाईलाइट कैसा लगा, तो आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और हाईलाइट मैंने ये बाल करवाए थे, बहुत शौक लग रहा था मुझे, मेरा भी मन हो रहा था कि मैंने कभी हाईलाइट नहीं करवाए, मैं आज हाईलाइट करवा के छोड़ूंगी। लेकिन पापा चले गए तो उसके बाद हमने कोई कोई शौक नहीं कर पाए इन बालों, कोई मतलब नहीं रहा हाईलाइट करने का। तो आप लोग के रिक्वेस्ट पर ही पहना ब्लैक कलर का साड़ी, ब्लैक कलर का ब्लाउज। और देख रहे हो मैं अपना वहाँ से आ गई, क्या बोलते हैं, रूम से काम ख़त्म करके। और ये टिफ़िन था, रखा था तो इसमें दस रुपए थे तो दस रुपए ये हस्बैंड के मतलब कहीं गए थे बारात वगैरह में तो उनको वहाँ से मिलता है तो हाँ वही रखा हुआ था बहुत टाइम का। तो उसमें से रुपए निकाल लिए और मैंने टिफ़िन खाली रख दिया है। और हाँ आज मैं बनाने वाली हूँ भेलपूरी तो बहुत बहुत मन है भेलपूरी खाने का सबका। तो खाना तो बन चुका है और ये ब्लॉग था दस ग्यारह बजे का, ऐसे ही था समथिंग ऐसे ही। अब मुझे टाइम एकदम क्लियर तो नहीं पता है, नहा धोने के बाद ही था, खाना बना चुकी थी लेकिन खाना किसने खाया नहीं था। उसके बाद भेलपूरी खाने का मन था तो हम भेलपूरी बनाने जा रहे थे और ये कढ़ाई में तेल रखा था। आ, कुछ सेका था, पता नहीं पापड़ सेके थे या फिर पता नहीं, बहुत दिन बाद वॉइस ओवर कर रही हूँ तो मालूम नहीं है, हाथ नहीं है, जो भी सेका होगा तो मैंने तेल करके मतलब तेल कटोरी में करके रख दिया था। और ये लाई है तो लाई पापा ही लेकर आए थे तो मैंने आ, ये क्या बोलते हैं भेल पूरी बनाने के लिए दो टमाटर, दो प्याज, दो हरी मिर्च ले ली हैं। और हरी मिर्च वैसे किसी को अच्छी तो नहीं लगती भेलपूरी में क्योंकि तीखी हो जाती है ना, तो डुग्गू उग्गू भी खाते हैं तो कम तीखी रखना पड़ती है। तो जो चिकनी थी कढ़ाई तो वो साफ़ नहीं होती तो मैंने उसमें चुनी बुसी होती है ना, आटा में से निकलता है, वो डाल के मैंने घिस दिया और उसमें से तेल निकल गया। तो पार्सल वाला भैया आ गया और मुझे पार्सल दे गया था। तो हस्बैंड को दे रही थी सरप्राइज़, तो हस्बैंड को तो पता ही नहीं कि क्या मंगाया और क्या नहीं, उनको कुछ मालूम नहीं है इस इस चीज़ में। तो मैंने उनके लिए जो स्पॉट जो बनियान रहता है ना, तो वही मंगाया था, तो उनको सरप्राइज़ देना था। तो ये रहा, तो मैं वो आप लोग को दिखा रही थी, तो आप लोग देख सकते हो ये कलर रेड कलर का, एक ग्रीन एक वाइट, तो ये डार्क ग्रीन और ये रेड है, तो आप लोग देख सकते हो। अच्छे तीन पीस एक कॉम्बो सेट है, तो हस्बैंड के लिए चलो दो तीन महीने गर्मी में आराम से पहन लेंगे और फिर उसके बाद फिर देखेंगे। तो हस्बैंड के पास चलते हैं, देखते हैं क्या रिएक्शन होता है उनका, सरप्राइज़ देते हैं। तो यहाँ सो रहे हैं भाई साहब, देखो इनको जगा रहे, जगने का नाम नहीं ले रहे थे। मुझे तो ऐसा ही लग रहा था कि बहाने बना रहे हैं क्योंकि अभी अभी जग रहे थे, जब मैं लेके गई थी ना, जब जग रहे थे ये, मतलब मैं थोड़ी देर पहले गई थी जब जग रहे थे और लेकर आई तो सो गए। तो मुझे ऐसा ही लगा कि बहाने बना रहे हैं, मुझे नहीं पता जो भी हो। तो देखो इनने ले लिया गिफ्ट अपना और अब ये खोलेंगे, देखते हैं इनका रिएक्शन कैसा। तो देखिएगा खुश हो गए बहुत ज़्यादा, और बहुत ज़्यादा खुशी में तो हमने कहा हम ही बटन खोलने लगे थे शर्ट के कि हम पहना के दिखाते, लेकिन उन्होंने मना कर दिया। फिर खुद ही पहनने लगे क्योंकि मैंने साइज़ अपने हिसाब से ही मंगाया था, एल साइज़, तो एल साइज़ उनके एकदम फिक्स आ गया था। तो डांस नाचने लगे और फिर मुझे पता है बहुत हंसी आई थी क्योंकि मुझे गोदी में उठा लिया था उनने। तो देखो मैंने बोला था मुझे खुश नहीं करो, तो उनने गोदी में उठा लिया, मैं भी खुशी से नाचने लगी। और डुग्गू तो अपने फ़ोन में मस्त था।
और यहाँ साला और साली दोनों ही हंस हंस के जीजू को पागल हो रहे थे, क्योंकि उनके जीजा इतने हंसोरिया हैं कि हंसाते रहते हैं जीजा और मतलब साली और साले को दोनों को। तो फिर मैं अपना वहाँ से खुश होके मस्ती करके उसके बाद आधे घंटे बाद का ब्लॉग है यहाँ। तो मैं यहाँ खाना आना तो बना ही चुकी थी, तो किचन किचन का पार्ट साफ़ करना रह गया था, तो वो भी हम साफ़ करे दे रहे हैं। और ये काला नमक, तो काला नमक हम भेलपुरी में डालेंगे, तो हम पहले काट आट के रख गए थे, लाई वगैरह वो मतलब लाई वगैरह करके उसमें जो टहनिया था, लेकिन हमने ना वो नहीं किया था, हमने बनाया नहीं था क्योंकि पार्सल आ गया था, पार्सल वाले भैया तो हम बीच में छोड़ के रखे आए थे, तो ये नमक भी नहीं था, तो हम नमक पीछे ले रहे हैं, फिर अपना बनाते हैं भेल पूरी। तो सिलबट्टा है भाई, सिलबट्टा किस किस ने चलाया है मुझे कमेंट में बताइएगा, सिलबट्टा कौन कौन चलाता है अपने घर में। तो भाई मैं तो वैसे नहीं चलाती हूँ, मेरे घर पे सब पिसा हुआ रखा है, बस कभी कभी ज़रूरत पड़ जाती है तो चलाना भी पड़ता है ये। तो वैसे सिल बोलते हैं गांव में ज़्यादातर है सिलबट्टे का ही मसाला पीस पीस कर खाते हैं, लेकिन पता नहीं मैं नहीं मैं नहीं पीसती, मिर्ची लग जाती है हाथ में, इसलिए मैं नहीं पीसती। मैं तो इकट्ठा पिसवा के रख लेती हूँ सारे मसाले। तो मेरा काला नमक ये पिस गया है और अब हम चलेंगे किचन में, तो अब बनाएंगे अपनी भेल पूड़ी। तो हमारा नमक रेडी है, तो आप लोग भी ब्लॉग पे बने रहिएगा। अब ब्लॉग पसंद आता है तो लाइक शेयर भी कर देना। और बहुत दिन बाद वॉइस ओवर कर रही हूँ, तो आप लोग जानते हो ना इतने दिन बाद मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ तो कैसा मन भी नहीं हो रहा कि कैसे मतलब वॉइस ओवर करने में एक डिस्टर्ब सा हो रहा है कि जैसे मुझे कोई डिस्टर्ब कर रहा हो या फिर बोलने में हिचकिचा रही हूँ, ऐसा हो रहा है मेरे साथ। तो पता नहीं बहुत दिन बात कर रही हूँ तो ऐसा ही हो रहा है। तो जो मिक्सचर नमकीन था वो भी नहीं था, तो मैंने दो पैकेट मंगाया था, एक पैकेट मिक्सचर के रख दिया है और छोटा ही छोटा मंगाया था, बस पाँच वाला है, बड़ा वाला पैकेट मिला भी नहीं था। और तो हम वैसे ज़्यादातर मॉल वगैरह या फिर ऑर्डर करके नमकीन वगैरह जो भी मंगाना होता है तो हम तभी मंगा लेते हैं। यहाँ पे गांव में अच्छा नमकीन नहीं मिलता है, वैसे टेम्परेली घटिया सा अच्छा नहीं, मतलब सस्ता वाला मिलता है, तो वो खपता कोई खाता भी नहीं है हमारे घर में, तो उसको मैंने छोड़ा। तो ये था जो पतला वाला सेब होता है जो पाव पोहा वगैरह में डालते हैं, तो वही मैंने भेलपुरी में ऐड कर दिया, लेकिन वो अच्छा नहीं लग रहा था, सच बताऊँ बनाने के बाद वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था। और हाँ भाई, भेलपुरी के एक और बात, भेलपुरी में जितना नींबू डालोगे जितना खट्टा हो जाएगा मस्त लगता है, मज़ा आ जाता है। भेलपुरी ऐसी चीज़ है कि हाल तुरंत बन जाती है, जब भी भूख लगती है तो हाल हाल बना के खा लो, हम ऐसा ही करते हैं। और भाई को बुलाने गई थी, वहाँ सो रहा था, तो भाई नमकीन कम पड़ गई, तो नमकीन छोटे पतले वाले सेब थे तो उसी से काम चलाना पड़ रहा है, तो वो दिख भी नहीं रही है उसमें, लाई में दिख रही है, देखो कहीं नहीं दिख रही। तो टमाटर और प्याज और नमकीन और नमक, काला नमक और साब ऐसा नमक जो खाने वाला होता है, और और क्या धनिया हाँ तो इतनी सारी चीज़ डाल दी, धनिया कम डाली क्योंकि धनिया इस टाइम बहुत महँगी आ रही है इसलिए। तो अपना भेलपुरी खा के फिर हम चप्पल जूते साफ़ करने के लिए ऊपर ले चल दिए, क्योंकि चप्पल जूते भी हम शादी आदि में गए थे। तो पापा हमारे जैसे एक्सपायर हुए थे तेरह को तो उससे दो दिन पहले का ही ब्लॉग है। तो शादी में हम दस तारीख को गए थे तो हम उसी दिन दस तारीख को ही हमने मतलब हम शाम को गए थे, दस तारीख को गए थे रात को सात आठ बजे गए थे शादी में। तो हमने ये ब्लॉग तो दोपहर में ही सुबह ही शूट किया था ना, तब हमने चप्पल जूते धोए थे। तो हम शादी में जा रहे थे, उसी के लिए चप्पल जूते अपने रेडी कर रहे थे कि साफ़ सुथरे, क्योंकि वहाँ पड़े थे उसके नीचे भंडरिया में कूलर के नीचे कहीं पड़े थे तो बहुत गंदे से हो रहे थे। स्टैंड नहीं है घर में, स्टैंड तो है तो जूते चप्पल वाला, लेकिन छोटा है, उसमें सारे जूते चप्पल नहीं बनते, बाहर रखा रहता है। तो ये बहना हमारी बर्तन धो रही है, हमने इनको काम दे दिया है। तो इनको पता नहीं था कि हम कैमरा लगाए हुए हैं, हम इनको लग रहा था कि हम फ़ोन चलाएं, तो हम ऐसे ही इनका वीडियो बनाने लगे थे। तो फ्रेंड्स <laughs> इनको पता चल गया था फिर।